वेल्कम बेक फ्रेंड्स स्वागत है आपका एक बार फिर से बाबा जी होंस में दोस्तों सनी इंकलेव सेटरी 125 महाली में एक और ब्रेंड न्यू घर बनकर रेडी हो चुका है ये घर कॉर्नर का घर है और फॉल डव स्टोरी 4BH के बनाया गया ये घर है इस घर में घर के बाहर से पर्मेनेट वाली कॉंक्रीट की स्टेर्स हैं ग्राउन फ्लोर से टॉप फ्लोर तक जाने के लिए इस घर में ग्राउन फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर पे बिल्कु सेम एक ही जैसा मैप और अकॉमेडेशन बनाई गई है इस घर में कुछ चीजें आपको एक्स्ट्रा मिलेगी नॉर्मल से जैसे कि इस तरफ आपको वीडियो डोर बेल नजर आ जाएगी और कॉर्नर का घर होने के कारण दो तरफ से पार्किंग की स्पेस आपको इस घर के अंदर की तरफ मिलेगी एक तरफ से हम इस तरफ से पार्किंग की स्पेस को यूज कर सकते हैं इस तरफ आइरन का काफी हैवी गेट स्लाइडिंग वाला लगाया गया है साथ एक चोटा गेट भी दिया गया है और पूरी तरह से बसावत वाला एरिया है आपको नज़र आ जाएगा कि इस एरिया में शायद ही कोई प्रॉट खाली हो फुली ओकोपाइड एरिया है और घर के सामने इंटरलोक वाली टैल्स वाली रोड पहले से ही बने हुई है और इस घर में CCTV कैमरा भी पहले से ही लगा दिये गई है दो CCTV कैमरा इस घर में आगे की ओर लगाये गई है और क्योंकि कॉर्नल का घर है तो कॉर्नल साइट पे भी एक CCTV कैमरा लगाया गया है और एक CCTV कैमरा घर के ग्राउंट फोर के बैट यार्ड में वाशिंग एरिया में लगाया गया है और अप्रोच के लिए एक कनेक्टिवीटी इस तरफ से है सीधा हाईवे से कनेक्टिवीटी आपको मिलेगी इस घर में आने के लिए एक किलोमेटर के आसपास का डिस्टेंस है में हाईवे से जो चन्डिगट वाली रोड है जिसके उपर फ्लाइवर बना हुए है और दूसरा रास्ता इस तरफ से है इस तरफ से सनी क्ले के अंदर जो गुर्द्वारा साइब है मार्किट है वहां से भी आपको कनेक्टिवीट नजर आ जाएगी बड़ी खुब सुर्तिक साथ डिजाइन करके बनाया गया है इसकी एलिवेशन को और बालकोनी भी आपको एक्स्ट्रा मिलेंगी इस तरफ ग्रे रस्टिक डिजाइन में पिलर्स बनाए गए है और टाइल वर्क किया गया है प्रॉपर साइड की एलिवे एरशिंग एरिया में भी पहले से ही लगा दिया है दोस्तों कॉर्णर साइड पे आपको काफी बड़ा एक बरंवाला एरिया मिलेगा इस घर में जिसमें गार्डिन के लिए भी स्पेस दी गई है और साथ ही आपको पार्किंग के लिए अखस्ट्रा स्पेस मिलेगी और boundary wall में नीचे की तरफ properly tile work किया गया है उपर की तरफ iron की railing है और घर के अंदर की दूसरी car parking इस तरफ से है और इस तरफ भी iron का काफी heavy gate लगाया गया है और काफी spacious car parking की space इस तरफ से दी गई है इस घर को बनाने में बड़ी ही premium और rich quality का use किया गया है और जिस तरह से ये घर बाहर से proper designing के साथ बनाया गया है इस घर को ground floor और first floor में अंदर की तरफ से बहुत ही खुबसूरती के साथ design करके बनाया गया है ये घर लगबग 5 मरले का घर है लगबग 120 कच के plot के उपर बनाया गया है 25 foot by 43 foot इस घर की dimensions है इस घर की construction का काम सारा ही खतम हो चुका है इस घर में wallpapers भी लगा दिये गए है और even इस घर में branded sanitary की fitting भी लगा दिये गई है जैगवार और सेरा कंपनी की main entry door पे digital security lock लगाया गया है तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस घर को अंदर से देखते हैं नहीं कर दोस्तों प्रूबवार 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 को अंदर से देखते हैं झाल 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 झाल